Hello friends, आज मैं आपको 2013 की एक real life story for best way back home ये movie explain करने वाला हूँ इस movie में एक mother एक अलग country में arrest हो जाती है इसे जो crime क्या होता है ये जाने अन जाने में इससे हो जाता है अब ये family क्या करेंगे? अब हम इस movie में देखेंगे तो चलिए ये शुरू करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और यून हमें पैरिस एरपोर्ट पर दीखती है एरपोर्ट की जो अथरिटी होती है इसको इस पे शक हो जाता है और यहां arrest हो जाती है अब इसकी backstory हम देखेंगे हमें हमारे दो man character दीखते है यून और जॉंग यून वाइफ है और जॉंग उसका husband है ये दोनों एक car repairing shop चलाते है यून भी आज गाड़ी को कुछ साफ कर रही होती है तो भी एक spider उसे दिखता है उसका husband उसे बुलाता है तो इस spider मर जाता है आज उसके husband की बहुत सारे friends आने वाले होते है ये कहती है कि मैंने आज spider को मार दिया है ये आप शुगोंने आज उन्हें आने से मना कर दो husband कहता है कि इसा कुछ भी नहीं होता मेरे जो friends है ये मेरे family की तरह है यो कभी भी आजा सकते है कोई हमें problem नहीं आएगा ये इनकी conversation चल रही होती है तो भी मुंदो आ जाता है मुंदो वही friends में से एक है जो इन से मिलने आले वाला था मुंदो बहुत दिनों से गार था वो कहा था क्या कर रहा था किसी को कुछ भी पता नहीं है रात में जब ये डिनर कर रहे होते है तो और दो friend आते है इन friends में से एक business man होता है एक computer की shop चलाता है और एक मुंदो होता है एक दुसरे से अपना हाल चाल पुछते है मुंदो को पुछने पर कि वो क्या करता है एक story make up कर देता है इसने sona find किया है और पिछले तीन सानों से वो यही था जो business friend friend होता है उसे जब पुछा जाता है तो कहता है यौन और जॉंग इन दोनों मुझे बहुत help के हैं मेरे business को लेकर इन्हीं वैज़े से मैं stand हो चुका हूँ और तीसरा जो friend है computer center चलाता है इस रात इन सब friend की reunion हो जाती है नेक्स दिन जैसे एक family के morning routine होती है वह इसे इनकी routine चलती है यौन अपने बेटी के health बना दिये और अब वो school जाने वाले होती है जब जॉंग और डॉटर ये दोनों घर से बाहर चले जाते है और यौन अकेली होती है तभी business man friend हो आता है ये यौन से खाना मांगता है और कहता है कि बहुत दिन हो चुके है मैं तुम्हारे हाथ का खाना है नहीं खाया था इसलिए मुझे याद आ गई और मैं आ गया यौन भी उससे जादा कुछ नहीं पूछती रात में पुलिस को इसी business man friend की body मिलती है इसने suicide कर ली होती है इस पर बहुत जादा debt हो जाती है और ये सहर नहीं कर पाता इसके बाद जौंग और यौन को बैंक में बुला जाता है बैंक वाले उससे कहते हैं कि तुम पर 200,000 डॉलर्स का लोन है एक्चुल में जो business man friend था इसने loan लिया था as a guarantee जौंग ने इसके लिए sign की थी पर जौंग ने सिर्फ 50,000 डॉलर्स के लिए ये sign दी थी इससे पता ही नहीं था कि 200,000 डॉलर्स है अब ये दोनों बहुत जादा trouble में आ जाते हैं जिस house में हो रहते थे इस house को उन्हे sell करना पड़ता है अभी भी loan बहुत है तो एक छोटे से घर में जाकर rent पे उन्हें रहना पड़ता है इनकी financial situation बहुत ही खरा होती है तो इनके friend मुंदो के पास वाते है इसने कहा था इसी gold mine मिली है तो इसके पास पैसे होंगे ऐसा होने लगता है जब इन मुंदो के पास आता है तो मुंदो कहता है कि उन्हें बहुत सारे पैसे दे सकता है 4000 डॉलर सिर्फ 3 दिनों के काम के लिए यह हो उन्हें deal दे रहा होता है यह काम जब उन्हें समझाता है तो यह होता है कि एरपोर्ट पर जाना है और अपने लगेश में बहुत सारा सामार रगना है उन्हें कहता है कि एक स्टोन से जो तुम्हें इंपोर्ट करके लाने है बस तीन दिनों में तुम वापस आ जाओगे और 4000 डॉलर्स तुम्हारे हो जाएंगे यून को यह बहुत ही suspicious लगता है जोंक कहता है कि इस बाद सोचकर में तुम्हें बताऊंगा जब रात होती है तो मुंदों से जोंक बात कर रहा होता है यून से कह रहे होती है कि एक काम तुम्हें नहीं करना चाहिए पर जोंक उसकी मानने नहीं वाला होता है बहुत ज़्यादा लोन उस पर होता है और एक ऐसे पे करेगा यह बहुत बड़ा प्रॉल्म होता है जब यह बात कर रहे होते हैं तब जोंक को पता चलता है कि इस काम के लिए सिर्फ लेडिज लगने वाली है जोंक यह काम नहीं कर सकता तो यह बहुत ज़्यादा डिसपॉइंटेड हो जाता है अब जिस नए घर में वो पहुच चुके है तो इसकी जो लैंडलोड है यह उन्हें अब डाट रही होती है बहुत दिनों से इन्होंने रेंड भी नहीं दिया होता अब दो-तिन दिन गुजर जाते है जोंग घर पर ही नहीं आता कंटिनूसली वो काम कर रहाता है यानि कि बहुत सारे पैसे वो ला सके डॉक्टर यून से पुछती है कि फादर कहा है पर इसके पास जादा कुछ आंसरस नहीं होते अब यून को महसुस होता है कितनी बड़ी प्रॉलम उन्हें आ चुकी है फिर वो मुंदो को कॉल लगाती है वो कहती है कि इस काम के लिए मैं रेडी हूँ अपने बेडी को वो बाजार में लेकर जाती है घर आतेवक एक टॉय के शाप में डाटर रुखती है इसे एक बड़ी सी डॉल चाहिए होती है पर यून के पास इतने पैश नहीं होते तो एक छोटी सी डॉल उसे ले लेती है डाटर को कोल लग रहा होता है तो अपने कंदे पर यून उसे बिठा लेती है उससे कहती कि थोड़ी दिन तक मैं यहाँ से बाहर जाने वाली हूँ तुम्हें अच्छे से रहना है सब इंस्ट्रक्शन उससे देगर वो चली जाती है जौंग जब घर पर आता है उसे फ्रीज के उपर नोट मिलती है यह थोड़ी दुनों के लिए बाहर जा रही हूँ यून ने अपनी डॉर्डर को उसके एंड के हाँ छोड़ा हूँ होता है मुवी के फर्स में हमने देखा था कि यून एरपोर्ट पर पकड़ी जा चुकी है अब यही वो सीन है और उसका लगेज पकड़ा जाता है जब यह चेक किया जाता है तो उसमें बहुत सारी कोकेन होती है 150 मिलियन यूरोस की यह कोकेन होती है मुदो ने उसे बताया था कि अगर वो पकड़ी गई तो कस्टम वालों को पैसे दे देना पर यह यहाँ काम नहीं करता यह उसने जुट बोला था उसे अब जेल में डाल दिया जाता है मुदो की जे गर्फरेन होती है यह भी पकड़ी जाती है इसे भी जेल में डाल दिया जाता है अब जॉट को इस सब इंसिडेंट के बारे में पता चल चुका है यह पुलिस के पास आता है उन्हें कहता है कि उसे पता ही नहीं था उसे लगा था कि यह स्टोन से अगर उसे पता होता कि यह कोकेन है तो यह कभी भी नहीं करती पुलिस कहती ही कि हमें सिर्फ मुंदों को पकड़ना है अगर वो पकड़ा गया और उसने टेस्टिमोनी दे दी तो मारी वाइफ फ्री हो जाएगी कोई प्रावलम ने आएगा जादे जादे वो जाँग को अपनी पी करने के लिए बोलते है इस पर भी पुलिस को शक होता है यह भी अपनी वाइफ को एक काम करवा सकता है इसलिए इसको भी पी सैंपल और हैर सैंपल देना पड़ता है डॉटर अपनी मदर उससे देखने रही तो उसे बहुत ही परिशान करती है जाँग उस पर चिर जाता है उससे बहुत बुरा लगता है मुंदूगी जी गर्फरंट जो पकड़ी जा चुकी होती है वो as a suspicions पकड़ी जा चुकी होती है इसके पास कोकेन नहीं होता तो जो छोड़ दिया जाता है Korean Embassy से आई हुई एक लेड़ी भा होती है यून उसे पूछती है कि ये क्या हो रहा है उसे अपने husband को call करना है ये भी उसे बताती है ये बहुत strict होती है और कहती है ये French Embassy के लिए काम करती हो तुम जब prison में पहुँचा होगी तब later लिखना जोंग police के पास आया होता है और Korean Embassy को ये सब inform किया जाता है पुलिस officerों से कहता है थोड़े दिनों बाद तुम Embassy को call करना ये जो सब matter है इसे वो देख लेंगे अब हमें Korean Embassy का office दिखाय जाता है यहाँ पे ये जो सब matter हुआ है एक boss को एक employee समझा रहा होता है boss उसे कहता है कि ये जो सब हुआ है ये हमारी ले disgrace है इस पर वो जादा ध्यान नहीं देने वाले होते ये जो employee होता है इसका नाम Dayune होता है अब हमें दिखता है कि Dayune Paris में आ चुका है और Yoon से वो मिलता है उसे कुछ paper sign करने के लिए बोलता है tooth brush वेगरा कुछ सामन उसे दे कर जाता है ये उन कहती है कि मुझे मेरे husband से बात करनी है ये उन कहता है कि French law बहुत ही कड़क है तुम मुने husband से बात नहीं कर पाऊगी जब तुम prison में जाओगी तब ही तुम later लिख पाऊगी ये बहुत येडगिड़ा रही होती है तो prison guard को इस पर दया आ जाती है इसे call करने के लिए वो permission दे देता है जब ये call लगाती है तो John busy होता है जो करजा उसे लिए होता है ये उसे चुकता करना पढ़ रहा है तो इसके calls उसे आने लग जाते है लास्ट चांस में यून को call लग जाता है वो जोंग से पुछती है कि इतना time क्यों लगा दिया जोंग कहता है कि एसे तुम कैसे चली गई थी क्या हुआ था ये सब उसे पुछता है यून को अपनी डॉटर से बात करना आता है इनकी बीटी कार में होती है और ये रस्ते के एक साइट पर होता है ये भागते भागते वहा जाता है पर यून का time खतम हो जाता है वो अपनी डॉटर से बात नहीं कर पाती है इस दिन मुंदो की गर्ल्फरेंड कोरिया में आ जाती है वो पुलीस टेशन में होती है तो जौंग भी वहाता है उसे बुछता है कि तुम कैसे आगे और कैसे यून वहा है वो बहुत ही उस पर चिट गयाता है पुलीस ओफिसर कहता है कि इन्वेस्टेशन चल रही है तुम इसमें जादा इंटरफेर मत करो क्यों जादा ही आवाज उठाता है तो ओ कहता है कि तुमने एक गुनेगार से शादी की थी इसमें हमारा कोई दोश नहीं है तुम किसी को भी ब्लेम नहीं कर सकते है उसे वाज से जाने के लिए बोलता है तो मुन्दो की गल्फरेंड भी आती है मुन्दो की गल्फरेंड उसे कहती है तैवान नाम का एक आदमी था यह मुन्दो का बहुत अच्छा फ्रेंड था अगर तुम इसे ढूंड लो, मुन्दों को भी तुम ढूंड सकते हो अब थोड़े दिन हो जाते हैं, तो जॉंग कोरियन एंबसी को कॉल लगाता है यहाँ पर देयोंग उसे बात कराता है देयोंग इसे कहता है, यह जो क्राइब हुआ है, इसकी हेरिंग होने में चार मन्द लगेंगे योंग उसे भुचता है, कि तब तक के लिए मैं क्या कर सकता हो देयोंग उसे कहता है, कि अच्छा सा एक लॉयर ढूंड लो इसके लिए भी बहुत सारे पैसे अब योंग को लगेंगे देयोंग अपने ओफिसर के पास आता है, वो कहता है, कि अगर हमने पेटिशन साइन की अगर आपने फ्रांस के एंबसी से डारिकली बात की, तो हम यह जो पिरेड है, यानि कि फोर मन यह घटा सकते है, डारिकली हम ट्रायल में जा सकते है, बहुत ज़्यादा इसे हो सकता है, यह जो आफिसर है, इसको इसमें इन्वाल्व नहीं होना, इसलिए इसको यह मना कर देता है यौंग जग घर पर आता है, तो उसका पूरा सावन रस्ते पर होता है, यह रेंड पे नहीं कर पा रहा, इसी वज़े से होता है हमें रिखता है, कि यून उससे लेटर लिख रही है, इसमें उससे पुछती है, अब तो बहुत ज़्यादा थंडी होगी उसकी डॉटर का खयाल रखने के लिए उससे बोलता है, उससे cold हुआ है या नहीं, यह उससे पुछती है इससे कहती है कि comfortable है, इसके लिए worry करने के कोई भी ज़रूत नहीं है यून prison में होती है, तब एक guard आती है, उससे कहती है कि तुमारा transfer हो रहा है यून को इसकी भाषा समझ में नहीं आती, पर यहां से उससे जाना है, यह उससे पता होता है यून से पुछती है कि हमें Korea जा रही हूँ, Korea के prison में रहूंगी, पर यह वहां नहीं जा रही होती है इसे flight से ले जाया जाता है, वहां उससे transfer कर दिया जाता है यह चल बहुत ही strict होती है, यहां के guards जो होती है, यह बहुत ही जालिम होती है यून को इनकी भाषा समझ में नहीं आती, तो communication का बहुत जादा problem इसे होता है जब रात होती है तो उसके पास guards आती है, इसे कुछ गोलिया देती है, इसे लेनी होती है, पर यह ले नहीं रही होती है इसे फिर यह मालते है और जबरदस्ती यह उससे लेनी पड़ती है नेक्स सिन में हम दिखता है, यह जो यूंग है, यह मूंदो के office में आ चुका है अगर वो मूंदो को ढून लेगा, तो यून की सजा कम हो सकती है, उसे सजा भी नहीं हो सकती office में जब वो आता है, तब और कुछ गुंडे वहाँ आये हुए होते है इन्हें लगता है कि यह मूंदो को friend है, तो इसे बहुत मारते है यूंग को फिर वो अपने बॉस के पास लेकर आते है, जो सब situation होई है, यह यूंग उन्हें समझाता है बॉस को बहुत ही पुरा लगता है, कि यह भी उनके जैसा ही है यह जो गैंगस्टर बहुत है, इसके भी पैसे लेकर मुंदो भाग चुका था जोंग से किता है, कि मुंदो को तुम्हें भी ढूड़ना है और मुझे भी ढूड़ना है हम दोना एक साथ काम कर सकते हैं परियर गैंस्टर उसके इंसल्ट करकर उसे घर वेज देता है जोंग पर बहुत सारा लोन अभी है, तो उसे बहुत ज़्यादा काम करना पड़ता है उसके डॉटर का खयाल अच्छे से नहीं रख पाएगा तो टॉटर की जो एंड होती है, वह छोड़कर उसे चला जाता है यून को जेल में बहुत दगलिफ होती है ये जो खाना खा रही होती है, ये दूसरी इनमेट्स इसका खाना साब छीन लेती है रात में फ्लोर पर जो बेड क्रम्स पड़े होती है, ये खा कर वो सो जाती है जो आग मुंदो के ओफिस में गया था, बहुत सारी रिसिप्ट वहाँ से उसने लाई है एक एक रिसिप्ट को वो कॉल करता है, उसे कुछ ना कुछ तो इविडेंस चाही होता है उसे कुछ ना कुछ तो पता चाही होता है, ये मुंदो कहा है ये बहुत सारी जगा कॉल लगाता है, और तैवांग और मुंदो इन दोनों का पता डूनता है एक वोच की शॉप में एक कॉल लगती है, मुंदो जहा है ये इने पता है जॉंग फिर इस शॉप में जाता है शॉप में जाने के बाद मुंदो के नाम के जो घडिया होती है यह उसी दिखाई जाती है इस शॉप के बीछे मुंदो का सब ओपरेशन चलता है और मुंदो के मिलने का यह कीवर्ड होता है जौंग को इन वाचेस में से एक वाच शूस करना पड़ेगा और जो दुकान दार है इससे पता चल जाएगा कि क्या काम मुंदों के पास इसका है जौंग को यह समझ में ने आता तो वह वहाँ से चला जाता है पुलिसेस पर बिल्यू नहीं करती जो इंस्पेक्टर होता है वो कहता है यह सब तुम कहानिया मना रहे हो इससे अंडरग्राउंड ओपरेशन स्वेगरा ऐसा कुछ भी नहीं होता अपने कलिक को यह सब बताता है और यह दोनों हसते है बातों बातों में तैवांग का नाम भी जोंग ने बताया होता है यह पुलिस ओफिसर अपने कलिक को यह बताता है कलिक को कलिक होता है वो खहता है कि यह most wanted है इनकी list पर तैवांग होता है जब जोंग इस शौप के बाहर होता है तो Taiwan उसे देखता है यह इसके बास से ही जाता है इसकी पीछе भागता है पर कुछ ढोड़ने भाता Next scene में Yune की Jail में दिखाई गई है इस Jail में एक American होती है यह Yune के सेल मेट होती है जो दूसरे कई दी होती है इससे इसकी जादा कुछ जम्दी नहीं इन दोनों में बहुत बड़ी लड़ाई हो जाती है इसमें यून को भी बहुत मारती है यह जो अमेरिकन है फिर अपने सेल में रो रही होती है यह अमेरिकन जब मार खा रही थी तो उसका एक कीचन नीचे गिर गया था इसमें यह American और उसकी मदर का फोटो था यून फिर यह kitchen उसे देती है उसे कहती है कि मैं भी मदर हूँ मुझे पता है कि तुम कैसे मैसूस करी हो पर तुम्हें रोना नहीं है अजो तुम्हारी मदर को पता जला कि तुम रो रही हो तो उसे बहुत ही बुरा लगेगा यह American फिर इसे हग करती है और यहां रोने लग जाती है यह अच्छी best friend अब यहां से हो जाती है जौंग जोता है तैवां के साथ जो incident हुआ है यह सब वो गैंस्टर को बता देता है यह सब बहुत ही resourceful होता है उसे पता होता है कि कैसे इसका पता निकालना है अपने आदमियों को वो काम पर लगा देता है जौंग को उसके पुराने homeowner थी उसने बुला होता है अब वो वहां नहीं रह रह रहा है तो यून के जो लेटर से वो वही जाते है यह लेटर जौंग को मिल जाते है अब जो लेटर में का address है यह अलग है जौंग जो होता है यह computer center चलाने वाला जो friend है इसकी computer center में आप रह रहा होता है अपने friend को कहता है यह जो location है प्लीज इसका पता करो जौंग फिर यह लेटर पढ़ता है इस लेटर में यौंग कहती है यह पैरिस में थी वो बहुत ही cold था पर अप मैं ट्रॉपिकल आईलर्ड में आ चुकी हूँ यह बहुत ही गर्मी होती है मेरे पास जादा पैसे नहीं है क्योंग तुह लेटर इस लिख सको एक्सप्रेस शिपिंग के ओफिस में आ जाता है वहाँ के जो लेटी होती है वो उसे कहती है कि यह शिप करने में 20 days लग जाएंगे यह बहुत ही ज़ादा time है तो यह उसे suggest करती है कि अगर तुम Korean embassy से यह शिप करोगे तो यह बहुत ही fast चला जाएगा अब नेक सीन में दिखता है यह जो गैंक्स्टर था उसे तैवान कहा है यह पता चल चुका है जौंग को भी call आ जाता है और वो जहाँ होता है यहाँ चले जाते है तैवान को बहुत ही मारने लग जाते है तो यह पुलिस वह आती है पुलिस देवान को ले लेती है और उसे पुछताच गरने लग जाती है जौंग भी भाता है तो उससे देख कर और सप्राइस्टो दे गैंक्स्टर यौंग से बात करता है उससे कहता है कि तुम जो आप लड़ाई लड़ रहे हो इसमें पर्सिस्टन होना बहुत ही जादा इंपोर्टन्ट है कभी भी हार मत मानना यह कहकर वो चला जाता है यौंग फिर कोरियन एंबसी को कॉल लगाता है उन्हें कहता है कि मरी ट्रांस्टर मुझे करना है अगर आपके ध्रू में करूंगा तो यह बहुत ही फास्ट हो जाएगा यहाँ पर देयांग उसे कुछ अच्छे से आंसर नहीं करता वो कहता है कि क्या हमें यही काम है तुमारी वाइफ एक फेलन है एक डिस्ग्रेस है इस कंट्री के लिए हम इसे ज़ादा कुछ मदद नहीं कर सकते यूंग के हेरिंग होने वाली है या नहीं इसके पहले उसका इंटर्वी होता है कुछ नए इविडन्स अकर होंगे तो उसकी डिफेंड़न जजज को बताती है यूंग यहाँ कोछे बोलने बाती है क्योंकि छे फ्रेंज भी नहीं आ दी और इंग्लिज भी उसे अच्छी नहीं आ दी अब इसकी जो हेरिंग है और चार मैने के लिए पॉस्पन हो जाती है यह बाहर आकर अपनी आटर्वने से कहती है कि कि इतना डाइम लग सकता है अपनी तुटक भाषा में ही इससे सब कुछ बोल रही हुती है वो कहती ही कि तुम्हारा ड्रक्स का कैसे दो साल तक लग सकते है सिर्फ तुम्हारा ट्रायल स्टार्ट होने में यह बहुत ही डिसे पॉइंटर होती है अब जो पुलिस है इसने मुंदो को ढूण लिया है जोंग भात है वो सब जबब पढ़ता है से कहता है तुम ऐसा कैसे कर सकते हो पुलिस जोंग को समझाती है कि तुम्हारे लिए इंपोर्टन्ट है अगर इसने सही से गवाई देती कि यौन को पता ही नहीं था कि उस बैग में क्या था तो यौन छुट सकती है यौन भी फिर उसे पैर से समझाता है जोंग का लिटर यौन को मिलता है इसमें इसकी बीटी की फोटो थी है ये देखकर और रोन ले रच जाती है जोंग कहता है कि हम दोनों ठीक है हमारे बारे में तुम कोई भी जिन्ता करने की ज़रूद नहीं है तुम सिर्फ अपना खयाल रखना जो सब हुआ है ये मेरा ही फॉल्ट है इसके लिए मैं बहुत ही गिल्टी महसूस करता हूँ हम गिव अप नहीं करने वाले हम होप रखेंगे कि तुम जल से जल यहां से भार आ जाओगी अब इंगे जो डॉटर है ये ज़रा बड़ी होने लग गई है तो यूंग अपने लेटर में लिखती है उसकी फोटो मुझे भेज़ दो अगर में उसके बड़े के लिए वापस नहीं आ सके तो इसे पार्क में लेकर जाना वो अपने बेटी को लिखती है ये बहुत सारी पढ़ाई करना और फादर को जादो तकलिफ मत देना अब यूंग जो है अब प्रिजर में अच्छे से घुल मिल चुकी है उसके अब फ्रेंड भी बन चुकी है तो अब इसे जादा कुछ प्रॉलम नहीं आ रहा यूंग को जेज के सामने प्रॉलम आता है क्योंकि वहाँ टांसलेटर ही नहीं होता चो कोरियन में बात कर सके और क्या हो रहा है यह सब यह उनको समझा सके यह सब प्रॉलम वह लेटर में लिखती है जोंक फिर कॉर आपसी को कॉल करता है वो कहता है कि टांसलेटर वहाँ क्यों नहीं है देयाउन कहता है कि बहुत रिमोट फैसलिटी में है यहाँ पर हम किसी को भे नहीं बेश सकते हैं अगर भेजा जाए तो बहुत जादा खर्चा आ जाएगा यह हम taxpayer के money से कैसे ले सकते हैं पहले हमारा budget इतना कम है और अगर तुमारे wife पर हमने खर्चा कर दिया तो लोग हमें क्या कहेंगे हम एक drug trafficking करने वाली पर इतना जादा पैसा खर्च नहीं कर सकते यह घटिया answer देखकर call cut कर देता है next thing में हमें दिखता है कि मुंदों की hearing चल रही होती है मुंदों जोता है अपने crime के लिए confess कर लेता है और यह भी बता देता है कि यून की इसमें कुछ भी गलती नहीं थी जो हम courtroom में बुछता है कि अब क्या process होगी वहाँ का lawyer उसे कहता है कि जो भी transcript इस courtroom की है वो अब हम Korean embassy को send करेंगे यह French की embassy को translate करकर send करेंगे और इसके बाद यून का जो trial है वो start हो जाएगा वो जल से जल वहाँ से बाहरा सकीगी यून के लिए translator मिलनी पा रहा तो जॉंग अपने friend को लगा कर इंटरनेट पर message भेजता है अगर कोई Korean फ्रांस में रहे रहा होगा तो उसे ही message मिल सकता है यह जो अब transcript है जो Korean embassy को French embassy को भेजने है इसका काम start हो जाता है इसमें दो मेने लग जाते है इसमें John call करता रहता है पर देयांग जोता है इसे बहुत ही आंसर देता है Korean embassy में एक बड़ा officer आने वाला होता है इस दिन उनके office में बहुत ज़्यादा strictly सब लोग काम कर रहे होते है इस office में जो मेस होती है यह देयून देखता है देयूंग सब को कहता है यह officer आएगा और हम अगर ऐसे दिखेंगे हमारे reputation के लिए अच्छा नहीं होगा यह सब उन्हें साफ करने के लिए बोलता है यह साफ करते करते जो translation था जो ने भेजना था इसके file नीचे गिर जाती है यह अलग table पर चली जाती है और बहुत सारा time गुजर जाता है तो paper work खराब है जो इनने नहीं लगने वाला इसको shred करते है इसी shredding के files में वो चली गही होती है इस translation की papers को वो shred कर लेते है यह उनको judge के सामने फिर से hearing होती है जो Korean embassy है उसने paper work sending नहीं किया है तो फिर से चार मेने के लिए उसका trial postpone हो जाता है यह समझ में नहीं पाती यह हो क्या रहा है जोंग ने अपने बेटी को उसके end के यहाँ छोड़ा होता है पर वो थोड़ा सा गिर जाती हो और हर्ड हो जाती है जोंग फिर अपने बेटी को लेकर चला जाता है अपने साथी अब उसे रखने वाला होता है जौंकी बिटी का बढ़्डे आ जाता है उसे पाक में ले जाता है इस दिन उसे ज़्यादा कोछ तकलिफ नहीं देती यून को जेल की गाड़ी में से ले जा रहा होता है तब ये गाड़ी रूख जाती है जेल की गाड़ होती है जो इसे जबरदस्ती करकर इसे इंटिमेंट होना जाती है यून बहुत ही जिल्ला थी है वहाँ से गाड़ी जा रहे होती है तब ही ये लोग रूख जाते है और क्या आवाज आ रही है ये देखने लग जाते है यूंग बहुती डर गई होती है तो यह भागने लाग जाती है यह भागते भागते सी के पास आजाती है यह Caribbean Sea होता है जौंग जो होता है यह अपना सामान देख रहा होता है अमने पुराने यादे वो फिर से जीरा होता है इसमें उसे Caribbean Sea का एक पॉंप्रेट दिखता है यू यून की बेटी को यून की अब ज़ादे याद नहीं आती। यून से मिलने आते हैं, यून से सहारा देने के वज़ा, उसे कहते हैं कि तुम पॉजिट्व थिंगिंग करो, तो तुम मेडिटेशन करो, इस रूम में तुम यहीं कर सकती हो, बहुत यह लाबर्वा उसे आंसर देते हैं, और थोड़े पैसे देखर वहास ही चले जाते हैं, यून यह पैसे, फिर से उन्हें पार्सल कर देते हैं, यून जब सुनती हैं कि बहुत सारे साल उसे यहां रहना पड़ेगा, दस साल इसे रहना पड़ सकता है, तो यह बहुत डिस्टब हो जाती हैं, जज जहा होता हैं, उसे हो मिलने जाती हैं, पर गार्ड्स उसे रोक ल कि हम 10th anniversary पर यहाँ आने वाले थे, मैं यह wish करती थी, मैं कितनी गलत थी, मुझे लगता है, कि मैं एक बुरे सपने में हूँ, तुम दोनों, यानि कि जॉंग और उसकी बेटी, यह बहुत ही सफर कर रहे हैं, यह मैं सहन नहीं कर सकती, अपने आपका तुम खयाल रखना, यह स्लेटर में लिखती है, यानि कि इसके बाद, वो सुसाइट करने का अटेंट करती है, इसे होस्पिटर में ले जाया जाता है, यॉंग कोरियन एमबसी में आता है, यहाँ प्रेस रिलीश चल रही होती है, यॉंग यहाँ बहुत जादा तमाशा खड़ा कर लेता है, इनसे पूछ रहाता है, इनसे आटलिस बता दो, यह यॉंग केसी है, जब यह बहार आता है, तो एक रिपोर्टर उससे मिलता है, वो कहता है, यॉंचे तुमारे वाइफ पर स्टोरी करनी है, हम उसे मिलने के लिए फ्रांस जाने वाले है, क्या तुम हमारे साथ आओगे? जब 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 इसे मिल लिया है, तो अब इसे फिर से घर जाना पढ़ेगा, इन्हें एक दूसरे को छोड़ने में बहुत ये तकलिफ होती है पर इन्हें अब जाना पड़ता है जो सब reporter है और John ये सब Korean embassy आजाते है उनसे सवाल पुछने लग जाते है उन्हें translator के बारे में पुछते है जो boss होता है और केता है कि हमारे जो money और resources है इसमें उन्हें बहुत try किया था पर हमें फ्रांस में कोई भी नहीं मिला reporter कहते है कि वहाँ एक Korean थी यहां में इंटरनेट पर मिली है पर तुमने कुछ दखर ही नहीं ली थी यह उन्हें बहुत जादा blame कर रहे होते है यह फिर इन्हें papers के बारे में पूछते है कि तुम्हें France को कुछ papers भेजने थे वो तुमने क्यों नहीं बेजे है यह boss कहता है कि हमने तु भेजे थे और France का जो system है यह बहुत ही गटिया है यह उन्हें paper गुम कर दियो होगे John को इन पर पिलिव नहीं होता और कहता है कि तुमने paper तु send किये थे तो इसके कुछ receipt होगी यह boss उस पर चिर जाता है और कहता है कि of course हमारे पास receipt है यह फिर receipt ढोडने लग जाते है पर इने receipt कहीं भी नहीं मिलती है John फिर देवंग पर चपक जाता है उसे मानने के खोशिश करता है यह situation ज़रा control करते है यून ने इन paper के बारे में John को बताए था इसी वज़े से यह सब हुआ है तो अब यह जो Korean Embassy के boss वगरा है यह यून से मिलने के लिए आती है यह कहते है तुम्हारे यह वज़े से यह सब हो रहा है तुम एक criminal हो और हम जैसे इमानदर officers को यह सब जहिलना पड़ रहा है तुम्हें क्या लगता है कि अगर तुम्हें यह वज़े बेबर मिल गए तो ज़्यादा कुछ difference होगा ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला जो तुम्हारे होप है यह सब तुम छोड़ दो यूंग बहुत ही रोने लग जाती है यह जॉंग को call करती है और कहती है कैसे मैं होप सोड़ सकती हूँ यही तो मेरे लिए last chance है जॉंग उसे कहता है कि अवी भी खतम नहीं हुआ है हम और भी लड़ने वाले है जो TV वाले होते है इन पर France का government pressure लगाता है कि जो story उन्हों नहीं की है यह run नहीं कर नहीं है इसके बाद फिर जॉंग अपने friend के बास आता है वो इंटरनेट पर यह सब leak कर देते इसके बाद बहुत सारे लोग इन्हें support करने लग जाते है बहुत सारे shares होते बहुत कुछ हलचल मत जाती है इसके बाद सब पर pressure आ जाता है जो documents थे जो query embassy ने documents नहीं भेज़े थे अब France के पास आ चुके होते है यह उनको एक अच्छा सा lawyer मिल जाता है इसकी hearing अब start हो जाती है इस hearing में यह उनको जो lawyer होता है यह सब को समझाता है कि इसको पता ही नहीं था कि इसके पास ड्रक से इसकी गवाई हो जाने के बाद judge अब फैसला सुनाने वाला होता है judge यून से पूछता है कि क्या तुमें कुछ बोलना है यून खड़ी हो जाती है वो कहती है कि हा मैं गिल्टी हूँ थोड़े से पैसो के लिए मैंने काम किया था पर ये जो सब हो रहा है इसके सजा मेरी family भुगत रही है इससे घर जाना है ये वो judge को कहती है मेरी बीटी 4 साल की थी पर अब वो 6 साल की हो चुकी है अपनी मदर के भिना उसे जीना पड़ रहा है मुझे फ्लीज घर जाने तो ये अपेल हो judge से करती है judge थोड़ी देर बाद फिर से वो आता है उसे एक साल की सजा देता है पर अल्रेड़ी यून ने 2 साल जेल में spend की है तो अब उसे सजा नहीं होने वाली वो directly अब घर जाने वाली होती है ये बहुत ही खुश हो जाती है ये फिर एरपोर्ट पर आती है judge उसे मिलता है अपने बेटी से वो मिलती है उसकी बेटी उसे identify नहीं कर पाती है इसका जो चेहरा होता है ये वो भूल चुकी होती है ये डर रही होती है तो judge उसे कहता है कि मदर के पास जाओ ये फिर उसे गले लगा दी है इसके बाद फिर हमें इनका जो रूटीन था वो फिर से स्टार्ट हो चुका है ये हमें दिखता है ये उन अपने बेटी के बाल बना रही होती है judge थोड़ी दिर बाद घर आता है इस सीजन में पहली बार आज स्टो किरने वाला होता है स्टो किरना स्टार्ट हो जाता है ये सब को भार बुलाता है एक कैमेरा वो लाता है एक फैमिली फोटो लेने वाले होते है तो वे जॉंग को फिर से गॉलाता है कोरिन एमबसी से कॉल होता है उसे कहा जाता है कि एक good news है तुम्हारी wife घर पर आने वाली है जॉंक को इस पर घुसा आता है पर वो इस पर जादा ध्यान नहीं देता camera on करता है और family फोटो में आ जाता है और एक smile करते हुए एक बड़ी आसी हो फोटो निकालते है इनकी family अब फिर से बन चुकी है यहीं movie खतम हो जाती है इसके बाद end credits में हमें पता चलता है कि इन दोनों को और एक बिटी हुई थी एक happy life यह सब जी रहे है हमारे life में हमारी situation कितनी में खराब हो पर फिर भी हमें give up नहीं करना है इतने पर बुरे दिन हमें आ जाए पर फिर भी हम इसे adjust कर सकते है इन बुरे दिनों से हम बाहर आ सकते है जो कुछ हमें चाहिए इसके लिए हमें कभी बे give up नहीं करना है इसे अच्छे से message के साथ यह movie end हो जाती है अगर आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इसे like और comment जरूर कर दीजएगा मैं बहुत सारी movies लेकर ना तरहता हूँ तो प्लीज इस channel के subscribe कर दीजए और bell notification icon दोने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमूग के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिया